Welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2021 में। Indian Polity के Current Affairs के रिवीजन का ये हमारा पांचवा लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम जनवरी महीने के Indian Polity के Current Affairs को रिवाइज करेंगे। इस पूरे सेशन की जो पीडीएफ है वो आपको OnlyIAS की वेबसाइट पर अवेलेबल मिलेगी। उसके लिए आपको वेबसाइट के डाउनलोड सेक्शन में जाना होगा। किसी भी अदर पीडीएफ को अवेल करने के लिए आपको OnlyIAS के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना होता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। इस सेशन का first important article recusal of Judges के बारे में है। आंध्रा हाई कोर्ट ने अभी एक प्ली को रिजेक्ट कर दिया है जहां पर एक जज के रिक्यूजल की डिमांड की गई थी। मिशन बिल्ट आंध्र प्रदेश एक इनिशिएटिव है जिसमें कुछ गवर्नमेंट लैंड को बेचा जा रहा था। इसको लेकर जो केस की सुनवाई हो रही थी उसमें एक प्ली डाली गई थी कि जो जज हैं उनके कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट इन्वॉल्व हैं, इसलिए ये केस उनसे ले लिया जाना चाहिए, मतलब उनका रिक्यूजल होना चाहिए। इस बात को लेकर हाई कोर्ट ने इस प्ली को रिजेक्ट कर दिया है। अब ये रिक्यूजल होता क्या है? रिक्यूजल का मतलब सिंपली होता है रिमूवल। रिमूवल एक जज खुद से भी कर सकता है या फिर कई बार जो सुपीरियर जजेस हैं, जैसे चीफ जस्टिस हैं हाई कोर्ट के या सुप्रीम कोर्ट के, तो वो लोग भी ये रिक्यूजल कर सकते हैं। रिक्यूजल का सिंपली मतलब ये होता है अगर कोई जज ऐसा है जिसका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट किसी केस में इन्वॉल्व है तो वो अपने आप को उस केस से अलग कर लेता है या फिर उसे अलग कर दिया जाता है। अब ये किन ग्राउंड्स पर होता है? अगर ऐसा बिल्कुल क्लियर हो कि ये को ज, जो जज हैं वो किसी पर्टिकुलर पार्टी के फेवर में है या फिर अगेंस्ट में है जो कि विजिबल है और ये केस उनके पास गया है, तो रिक्यूजल होता है। या अगर उनका कोई इंटरेस्ट इन्वॉल्व है, वो केस उनके किसी रिलेटिव का है, तो संभावना रहेगी कि वो उनका फेवर कर सकते हैं, तो भी उन्हें हटा दिया जाता है। अगर उनका कोई बैकग्राउंड है, जैसे मान लीजिए वो एज ए लॉयर किसी पार्टी के साथ काम करते थे और एज ए जज अब उसी पार्टी का केस उनके पास आ गया है, तो फिर अब उनको उस केस से या वो खुद हटा ले हट खुद हट जाते हैं या फिर उन्हें हटा दिया जाता है। पर्सनल नॉलेज, अगर वो उस पार्टी को पहले से जानते हैं, उनका कोई एसोसिएशन है, या फिर उन्होंने लॉयर या नॉन लॉयर्स के साथ कोई बातचीत करी उस केस के बारे में, इसके पहले वो कोई रूलिंग या कमेंट कर चुके हैं जिससे अंदाजा लगता है कि उनके जो विचार हैं वो उस केस में प्रेजुडाइज क्रिएट कर सकते हैं, तो ऐसे केसेस में जजेस का रिक्यूजल होता है। तो क्या इस संबंध में कोई कानून है क्या? नहीं, कोई रिटन रूल्स नहीं है। ये जजेस का डिस्क्रिप्शन होता है कि वो खुद को ऐसे केसेस से अलग कर ले जहां पर उनके कॉन्फ्लिक्ट्स इन्वॉल्व हैं, या फिर सुपीरियर जजेस के पास जो प्ली गई है किसी पीठ के पास या फिर जो चीफ जस्टिस हैं उनके पास, तो वो ये डिसीजन ले सकते हैं। हालांकि जब कोई जज अपने ऑफिस की शपथ ले रहा होता है तो वो इस बात को क्लियर करता है कि वो बिल्कुल अच्छी तरीके से बिना फियर या फेवर के, अफेक्शन या इल विल के अपना जजमेंट देगा। ये इस चीज को इंश्योर करता है कि वो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की कंडीशन में अपने आप को उससे अलग कर लेंगे और फेयर जजमेंट को प्रमोट करेंगे। इस संबंध में जे चलमेश्वर जी ने अपना ओपिनियन एक केस में रखा भी था 2015 में, जहां पर उन्होंने बोला था कि अगर किसी जज का फाइनेंशियल इंटरेस्ट इन्वॉल्व है किसी पार्टिकुलर केस में, तो फिर फर्दर कोई इंक्वायरी करने की जरूरत नहीं है कि ये रियल डेंजर है या फिर केवल सस्पिशन है, उनको उस केस से हट जाना चाहिए। ठीक है, तो ये सारी बातें जजेस के रिक्यूजल के बारे में है। होपफुली ये बात आपको समझ में आ गई है। जो हमारा अगला आर्टिकल है वो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के बारे में है। नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन ने अभी हाल ही में सीरीज ऑफ रिकमेंडेशंस दी। क्यों दी? ताकि मैनुअल स्केवेंजिंग को इरेडिकेट किया जा सके, खत्म किया जा सके। मैनुअल स्केवेंजिंग जिसमें एक व्यक्ति अपने मानवीय श्रम का इस्तेमाल करके, ह्यूमन लेबर का इस्तेमाल करके जो एक्सक्रेटा है उसे साफ करता है, सीवेज लाइंस को साफ करता है। काफी इनह्यूमन प्रैक्टिस है ये, जिसे Society से इरेडिकेट करने की आवश्यकता है। रिकमेंडेशन एनआरसी से, एनएचआरसी से आई है, तो एनएचआरसी के बारे में भी कुछ जानकारी लेंगे। इसे 1993 में स्टैब्लिश किया गया था, लेकिन क्यों किया गया था? क्योंकि उसके दो साल पहले पेरिस में 1991 में एक वर्कशॉप हुई थी। ये पहली इंटरनेशनल वर्कशॉप थी जहां पर ह्यूमन राइट्स के प्रोटेक्शन की बात की गई। इंडिया ने भी पार्टिसिपेट किया था, तो उसके जो प्रिंसिपल्स थे उनको फॉलो करते हुए हमने एनएचआरसी बना दिया अपने यहां भी, और इसे एक लॉ बनाकर तैयार किया। तो ये एक स्टैच्यूटरी स्टेटस भी अवेल करता है, क्योंकि इसके लिए हमने protection of human rights act 1993 तैयार किया था। इनके काम क्या है? ये किसी भी ऐसे मुद्दे को जहां पर ह्यूमन राइट का वायलेशन हो स्वतः संज्ञान ले सकते हैं, जिसे आप सुओ मोटो कह सकते हैं। सुओ मोटो का मतलब ही होता है खुद से संज्ञान ले लेना। कहीं न्यूज़पेपर में पढ़ लिया, न्यूज़ चैनल पे देख लिया, तो इस मुद्दे को अपने हाथ में ले लिया, या किसी ने पिटीशन दे दी है, या कहीं से जानकारी मिल गई कि ह्यूमन राइट का वायलेशन हो रहा है, तो ऐसे केसेस को इन्वेस्टिगेट भी कर सकते हैं। कमीशन रिसर्च भी करता है कि ह्यूमन राइट का स्टेटस क्या है, लोगों के बारे, लोगों को अवेयर करना, एनजीओज के साथ असिस्टेंस देना, ताकि लोग ह्यूमन राइट के बारे में अच्छी जानकारी रखें। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। इसके चार बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल हैं: ह्यूमन राइट को प्रोटेक्ट करना, ह्यूमन राइट को लेकर एडवाइसेस देना, ह्यूमन राइट सही तरीके से इंश्योर्ड है कि नहीं उसे मॉनिटर करना, और ह्यूमन राइट को लेकर लोगों को एजुकेट करना, यानी कि उसके बारे में अवेयरनेस फैलाना। कॉम्पोजिशन की बात करते हैं एनएचआरसी की। एनएचआरसी के कॉम्पोजिशन में भी कुछ समय पहले कुछ बदलाव हुए हैं, उन्हें संज्ञान में लेकर ही बात करेंगे। इसके जो चेयरपर्सन होते हैं, पहले ऐसा कहा जाता था कि जो retired chief justice of India है केवल वही बन सकते हैं, लेकिन अभी कुछ बदलाव किए गए हैं जिसमें कि जो सुप्रीम कोर्ट के जज हैं वो भी एनएचआरसी के चेयरपर्सन बन सकते हैं। जो चेयरपर्सन हैं उनका अपॉइंटमेंट प्रेसिडेंट के द्वारा किया जाता है, लेकिन प्रेसिडेंट ये अपनी मर्जी से अपॉइंटमेंट नहीं करते, बल्कि उन्हें इसके लिए रिकमेंड किया जाता है। रिकमेंड कौन करता है? रिकमेंड प्रेसिडेंट को किया जाता है छह मेंबर्स की एक कमेटी के द्वारा, जिसमें होते हैं प्राइम मिनिस्टर, लोकसभा के स्पीकर, राज्यसभा के deputy chairman, leader of opposition दोनों हाउसेस में, तो यहां पर दो लोग हो जाएंगे, later on union home minister, तो छह लोग हो गए। अब यहां पर जो चेंजेस हुए हैं उनको भी देख लेते हैं। देखिए, चेयरपर्सन पहले केवल Chief justice of supreme court हो सकते थे, लेकिन अभी जज भी हो सकते हैं। ये एक चेंज अभी हमें देखने को मिला है। इसके अलावा पहले मेंबर्स की जब बात की जाती थी तो एनएचआरसी में दो ऐसे मेंबर्स हो सकते थे जिन्हें प्रैक्टिकल नॉलेज हो ह्यूमन राइट्स की, लेकिन यहां पर अमेंडमेंट किया गया है और अब यहां पर तीन लोगों की संस्तुति की गई है कि तीन लोग ऐसे हो सकते हैं जिन्हें ह्यूमन राइट के प्रैक्टिकल नॉलेज हो, जिसमें कम से कम एक महिला जरूर होनी चाहिए। एक्स ऑफिशियो मेंबर्स की बात करें तो पहले एक्स ऑफिशियो का मतलब होता है कि जो व्यक्ति इस कमीशन का चेयरपर्सन है वो ऑटोमेटिकली एनएचआरसी में चला जाएगा। एग्जाम्पल के तौर पे एक्स ऑफिशियो का अगर आप मतलब जानना चाहते हैं तो आपके माता जी के जो भाई हैं वो आपके एक्स ऑफिशियो मामा हैं, मतलब जो भी आपके माता जी के भाई होंगे वो अपने आप ही आपके मामा हो जाएंगे। यही मतलब है एक्स ऑफिशियो का। तो यहां पर जो नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज के चेयरपर्सन थे, National Commission for Scheduled Caste, National Commission for Scheduled Tribes and National Commission for Women, इनके जो भी चेयरपर्सन होते थे वो ऑटोमेटिकली एनएचआरसी के मेंबर बन जाते थे। लेकिन यहां पर कुछ एडिशन किया गया है जिसमें National Commission for Backward Classes, National Commission for Protection of Child Rights and Chief Commissioner for Person with Disabilities, इन्हें भी एनएचआरसी के मेंबर के तौर पर अब स्वतः ही मान लिया जाएगा। टर्म की बात करें तो पहले जो टर्म हुआ करता था एनएचआरसी के मेंबर्स का वो पांच साल या फिर सत्तर साल की उम्र होती थी, जो भी पहले पूरी हो जाए, लेकिन अब इसे कम कर दिया गया है। अब ये तीन साल या फिर सत्तर साल की उम्र हो गई है, जो भी पहले पूरी हो जाए। तो आप इन बदलावों को भी संज्ञान में लीजिएगा, ध्यान में रखिएगा। हमारा अगला आर्टिकल है वो National Youth Parliament Festival 2021 के बारे में है। हमारे प्राइम मिनिस्टर ने अभी अपनी एक, एक एड्रेस था, उनका एक स्पीच थी जो second National Youth Parliament Festival था, जिसे 12 जनवरी 2021 को मनाया गया, ऑर्गेनाइज किया गया, उसके बारे में ये आर्टिकल है। तो देखिए, नेशनल यूथ पार्लियामेंट फेस्टिवल 2021 को ऑर्गेनाइज किया गया नेशनल सर्विस स्कीम एनएसएस और नेहरू युवा केंद्र संगठन के द्वारा under Ministry of Youth Affairs and Sports. Objective ये रहता है नेशनल यूथ पार्लियामेंट फेस्टिवल का ताकि जो यंगस्टर्स हैं उनमें एक national integration, communal harmony, brotherhood और करेज एडवेंचर, इन सभी चीज़ों को इनकलकेट करने का प्रयास किया जाए। पर्पज़ ये रहता है कि जो स्वामी विवेकानंद जी, जिन्हें यूथ आइकन माना जाता है, उनकी बर्थ एनिवर्सरी को हम सेलिब्रेट करें। 18 से 25 साल के जो यंगस्टर्स हैं उनको इनवाइट किया जाता है इस फेस्टिवल में पार्टिसिपेट करने के लिए। इस बार की थीम थी युवा उत्साह नए भारत का। बात करते हैं स्वामी विवेकानंद जी के बारे में। इनका बचपन का नाम नरेंद्र नाथ दत्त था। इनका जन्म 12 जनवरी 1863 को हुआ था। इंडियन फिलोसफी जो वेदांत और योग की है उसे दुनिया तक पहुंचाने का श्रेय विवेकानंद जी को ही जाता है। ये रामकृष्ण परमहंस के बहुत ही प्रिय शिष्य थे और उनसे ही उन्हें जो भी सच्ची शिक्षा दीक्षा है वो मिली थी। वो एजुकेशन को बहुत ज़्यादा एम्फेसिस करते थे।
उनका मानना था कि अगर हमें भारत देश को बेहतर बनाना है तो एजुकेशन पर फोकस करना होगा। वो चाहते थे एजुकेशन ऐसी हो जो एक व्यक्ति के कैरेक्टर को बिल्ड करे। उन्होंने 1897 में रामकृष्ण मिशन को एस्टैब्लिश किया था। रामकृष्ण मिशन एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि वैल्यू बेस्ड एजुकेशन इम्पार्ट करता है, culture, health, women empowerment, youngsters को प्रमोट करना, tribal welfare, relief and rehabilitation, इन सभी दिशाओं में जो ये हमारा रामकृष्ण मिशन है वो वर्क करता है। ठीक है, विवेकानंद जी की जो मृत्यु थी वो बेलूर मठ में 1902 में हुई थी। बेलूर मठ आपको वेस्ट बंगाल में मिलेगा, कलकत्ता में। ये रामकृष्ण मठ और रामकृष्ण मिशन दोनों का ही एक हेडक्वार्टर है। ठीक है, आर्टिकल G7 summit के बारे में है। कॉन्टेक्स्ट ये है कि अभी हाल ही में यूनाइटेड किंगडम ने इंडियन प्राइम मिनिस्टर को इनवाइट किया है एज अ गेस्ट, ताकि वो फोर्टी सेवेंथ G7 summit में पार्टिसिपेट करें। ये जो G7 summit है वो जून 2021 में होने वाली है। इंडिया G7 का या फिर ग्रुप ऑफ सेवन कंट्रीज का पार्ट नहीं है। यहाँ पर G7 एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जिसे 1975 में यानी कि 1975 में बनाया गया था। ये जो ब्लॉक है सात देशों का, इन सात देशों में Canada, USA, Germany, United Kingdom, Italy, Japan और फ्रांस शामिल हैं। ये हर साल एक बार मिलते हैं। जो कॉमन इंटरेस्ट के इश्यूज हैं वो इनके द्वारा डिस्कस किए जाते हैं, जैसे कि global economic governance, international security या फिर एनर्जी पॉलिसी। ऐसे बड़े मुद्दों पर चर्चा की जाती है दुनिया के इन सात most advanced and industrialised countries के द्वारा। कई बार ये एक ऐसे समूह के रूप में भी काम करते हैं जहां ग्लोबल प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करने का प्रयास किया जाता है, जहां पर इनका ज्यादा फोकस इकोनॉमिक इश्यूज पर ही होता है। G7 का कोई फॉर्मल कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है और ना ही कोई फिक्स्ड हेडक्वार्टर है। यहां पर जो डिसीजंस लिए जाते हैं वो ये लीडर्स आपस में बातचीत करके अपनी एनुअल समिट में लेते हैं और जो डिसीजन लिए गए हैं वो नॉन बाइंडिंग होते हैं, मतलब कि कोई मेंबर उसे मानने से इनकार कर सकता है। G7 एक ब्लॉक है सात देशों का जो इंडस्ट्रियलाइज्ड डेमोक्रेसीज हैं, जहां पर एडवांस इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ है और वो डेमोक्रेटिक कंट्रीज भी हैं। Those are France, Germany, Italy, UK, Japan, United States and Canada. G7 को एक बहुत लंबे समय तक G8 भी बना दिया गया था, जब 1997 में रसिया ने इसे ज्वाइन किया।
हालांकि 2014 में रशिया को एक बार फिर से इस ग्रुप से, इस ब्लॉक से बाहर कर दिया गया, जब रसिया ने यूक्रेन के ऊपर हमला करके क्रीमिया को एनेक्स कर लिया था। तो इसके बाद इस ब्लॉक से रसिया को निकाल दिया गया और वापस से ये जी एट जी सेवन बन गया। इंडिया ना तो जी सेवन और ना ही जी एट का हिस्सा है, लेकिन इंडिया जी ट्वेंटी का हिस्सा है। अब देखिए जी सेवन में ये सात देश हैं, Germany, UK, France, Canada, US, Italy और जापान। अगर जी एट की बात करें तो रशिया भी इसका हिस्सा बन जाता है, जो कि अभी जी एट ग्रुपिंग नहीं है। जी ट्वेंटी में इसके अलावा जो देश शामिल होते हैं, दो हज़ार Turkey, European Union, Argentina, European Union एक ग्रुपिंग है ना कि देश, Brazil, South Korea, Mexico, China, Indonesia, Saudi Arabia, Australia, India और साउथ अफ्रीका। तो ये ग्रुपिंग है जी ट्वेंटी की। अगला आर्टिकल Question Hour के बारे में है। कोविड नाइन्टीन की वजह से मानसून सेशन में Question Hour सस्पेंड कर दिया गया था, ताकि हम कम समय में जो पार्लियामेंट्री बिजनेसेस हैं उन्हें कंडक्ट कर सकें और इन्फेक्शन से भी खुद को बचा सकें। इसके बाद सरकार का काफ़ी क्रिटिसिज्म हुआ कि उन्होंने Question Hour ही क्यों सस्पेंड किया, क्योंकि Question Hour एक ऐसा टूल होता है जिसके माध्यम से पार्लियामेंटेरियंस को अकाउंटेबल ठहराया जाता है, उनसे प्रश्न पूछे जाते हैं। लेकिन अभी खबर आई है कि जनवरी उनतीस से जो बजट सेशन स्टार्ट होगा उसमें Question Hour को एक बार वापस से फिर से रिज्यूम कर दिया जाएगा और जो पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग्स होंगी वो दो सेशन में चलेंगी। देखिए, जनरली जो भी पार्लियामेंट्री सिटिंग होती है उसका पहला घंटा Question Hour होता है। इस Question Hour में जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स होते हैं वो मिनिस्टर से प्रश्न पूछते हैं, उन्हें उनकी फंक्शनिंग के लिए अकाउंटेबल यानी कि जवाबदेह ठहराते हैं। ये क्वेश्चंस प्राइवेट मेंबर से भी पूछे जा सकते हैं। प्राइवेट मेंबर उन्हें कहा जाता है जो एमपीज मिनिस्टर नहीं होते हैं। इस संबंध में जो रेगुलेशंस हैं वो rules of procedure of the house में दिए गए हैं, जिसमें साफ किया गया है कि जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होंगे राज्यसभा और लोकसभा के, वही फाइनल अथॉरिटी होंगे कि Question Hour को किस तरीके से कंडक्ट करना है। तीन प्रकार के प्रश्न Question Hour में पूछे जाते हैं। ऐसा नहीं कि कोई कभी भी किसी भी प्रकार का प्रश्न पूछ लेगा। उसके पहले प्रायर नोटिस देनी होती है और एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड भी देना होता है। स्टार्ड क्वेश्चंस, तीन टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं उसमें पहला है स्टार्ड क्वेश्चन। ऐसे प्रश्नों के ऊपर एक स्टार मार्क लगा होता है। ऐसे प्रश्नों का जवाब बोल कर देना होता है, ओरली देना होता है, और इसीलिए सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस भी पूछे जा सकते हैं, पूरक प्रश्न भी पूछे जा सकते हैं। अनस्टार्ड क्वेश्चंस का रिटर्न जवाब देना होता है और चूंकि जवाब लिख कर दिया जा रहा है तो फिर सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस ऑब्वियसली नहीं पूछे जा सकते। तीसरा प्रकार है short notice question. Usually question पूछने के लिए जब भी सवाल पूछा जाता है तो दस दिनों से अधिक का इसके पहले का नोटिस देना होता है, लेकिन अगर दस दिन से कम का नोटिस दिया जा रहा है तो उसे शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन कहा जाता है। और ऐसे क्वेश्चंस ओरली जवाब दिए जाते हैं। अब शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन एक्सेप्ट होगा कि नहीं होगा ये प्रिसाइडिंग ऑफिसर ही डिसाइड करते हैं। फ्रिक्वेंसी की बात करें तो जो Question Hour होता है वो लगभग सभी सेशंस में सभी दिनों में होता है। दो एक्सेप्शंस होते हैं। पहला एक्सेप्शन जब प्रेसिडेंट हाउस को एड्रेस कर रहे होते हैं, यह एड्रेस दो बार होता है या दो ओकेशंस पर होता है। एक तो जब नई लोकसभा आती है तब, और दूसरा जो साल शुरू होता है तो जो पहला सेशन होता है उसमें। और दूसरा दिन है जब फाइनेंस मिनिस्टर बजट पेश करते हैं, उस दिन भी Question Hour नहीं होता। एक और टूल है जिसे जीरो आवर कहा जाता है। जीरो आवर Question Hour के जस्ट बाद होता है। सामान्य स्थिति में पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग्स ग्यारह बजे ग्यारह बजे स्टार्ट होती हैं, तो ग्यारह बजे से बारह बजे तक होता है Question Hour, और बारह बजे को कई बार जीरो जीरो भी लिखा जाता है, इसीलिए बारह बजे से एक बजे का जो समय होता है उसे जीरो आवर कहा जाता है। इसमें जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं वो बिना किसी प्रायर नोटिस नोटिस के बड़े और महत्वपूर्ण मुद्दे उठा सकते हैं। मतलब कि Question Hour और जो रेगुलर बिजनेस स्टार्ट होता है हाउस का, उसके बीच का जो समय होता है एक घंटे का, वो जीरो आवर होता है। ये इंडियन पार्लियामेंट्री इनोवेशन है, मतलब ये हमने ही डेवलप किया है और इसके बारे में पार्लियामेंट के रूल बुक में कुछ खास लिखा हुआ हमें नहीं मिलता है। आर्टिकल गवर्नर की पार्डनिंग पावर के बारे में है। कॉन्टेक्स्ट यह है कि तमिलनाडु के गवर्नर जल्दी ही इस बात पर डिसीजन लेंगे कि हमारे former prime minister Rajiv Gandhi ji की जो हत्या की गई थी उन्नीस सौ इक्यानवे में, उस संबंध में जिन लोगों को आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई है, क्या उन्हें माफी दी जाए अथवा ना दी जाए, इस संबंध में एक प्ली उनके सामने पेंडिंग है। इस संबंध में कंट्रोवर्सी भी रही थी बिकॉज दो हज़ार अठारह में ही तमिलनाडु की कैबिनेट ने यह कह दिया था कि गवर्नर को इन सभी लोगों को माफी दे देनी चाहिए, लेकिन गवर्नर ने इस मुद्दे को अभी तक पेंडिंग में रखा हुआ है। अब बात करते हैं इस कॉन्टेक्स्ट में जो इंपॉर्टेंट बातें हैं। आर्टिकल 161 गवर्नर को ऑथराइज करता है, पावर देता है कि वो पार्डन कर सकते हैं, क्षमादान दे सकते हैं। क्षमादान यानी कि पार्डनिंग कई तरीके की होती है। वो रिप्री वो reprieve, respite, remission, remit, suspend और कम्यूट के संबंध में अधिकार रखते हैं। किसी भी ऐसे मामले में जहां पर स्टेट की एग्जीक्यूटिव पावर एक्सटेंड होती हो। पार्डन के टाइप्स हैं, उन पर हम बात कर लेते हैं। तो देखिए, पार्डन कई तरीके का हो सकता है। एक तो कंप्लीट पार्डन होता है, जिसे आप पार्डन ही कह सकते हैं। इसमें पूरी तरीके से उस व्यक्ति की सजा को माफ कर दिया जाता है और वो एक आम व्यक्ति की तरह जीवन जी सकता है। दूसरा है कम्यूटेशन। कम्यूटेशन में जो सजा का टाइप है, प्रकार है, उसे बदल दिया जाता है, थोड़ा कम हार्श पनिशमेंट दे दिया जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे किसी को डेथ पेनल्टी दी गई है तो उसे कम्यूट करके लाइफ सेंटेंस में यानी कि आजीवन कारावास में बदल दिया जाए। रिप्रीव, इसमें देखिए केवल डेथ सेंटेंस को डिले कर दिया जाता है कुछ समय के लिए, या किसी भी और पनिशमेंट को डिले किया जाता है। तो रिप्रीव में जस्ट डिले होता है। डिले का ये मुद्दा यूजुअली डेथ सेंटेंस के केस में आता है। जब उस व्यक्ति ने प्ली किया हो, तो उस व्यक्ति ने प्ली किया है, प्रेसिडेंट या फिर गवर्नर इस संबंध में डिसीजन लेंगे। अगर उसके पहले ही उसे फांसी लटका दिया जाएगा तो इस प्ली का मतलब क्या रह जाएगा। इन that case reprieve के जरिए सजा को थोड़े समय के लिए टाल दिया जाता है। या फिर अगर कोई ऐसा केस आ गया है जहां पर कुछ और मामले ऐसे हैं जिनमें इनोसेंस प्रूव करने के लिए समय चाहिए, तब भी रिप्रीव का केस आता है। रिस्पाइट की बात करें तो इसमें जो क्वांटम है, डिग्री ऑफ पनिशमेंट जिसकी हम बात कर रहे हैं, उसे थोड़ा कम कर दिया जाता है कुछ स्पेशल सर्कमस्टेंसेस को संज्ञान में लेकर। लाइक किसी महिला ने अपराध किया है लेकिन वो प्रेग्नेंट है, या कोई व्यक्ति जिसने अपराध किया है उसकी मेंटल कंडीशन पूरी तरीके से सही नहीं है, तो सजा को थोड़ा कम कर दिया जाता है। इसे कहा जाता है रेस्पाइट। ठीक है, अब यहां पर देखिए जो अगला है that is remission. Remission में जो क्वांटम है पनिशमेंट का उसे चेंज किया जाता है बिना उसके नेचर में बदलाव किए। लाइक अगर किसी व्यक्ति को 20 ईयर रिगरस पनिशमेंट दी गई है तो उसे 10 साल में बदल दिया जाएगा। 20 ईयर रिगरस पनिशमेंट को 10 ईयर्स के लाइट पनिशमेंट में नहीं बदला जा सकता। मतलब सश्रम कारावास और बिना श्रम के कारावास होता है, तो नेचर में चेंज नहीं कर सकते, केवल उसी नेचर के पनिशमेंट को कम किया जा सकता है। अब यहां पर गवर्नर और प्रेसिडेंट की पार्डनिंग पावर में थोड़े से डिफरेंसेस होते हैं। लाइक गवर्नर 10 सेंटेंस पार्डन नहीं कर सकते, मतलब किसी व्यक्ति को जिसको मौत की सजा दी गई हो उसे गवर्नर पार्डन नहीं कर सकते, जबकि प्रेसिडेंट कर सकते हैं। At the same time court martial के संबंध में जो गवर्नर होते हैं उनकी जो पार्डनिंग पावर होती है वो एक्सटेंड नहीं होती, जबकि प्रेसिडेंट की होती है, because president तीनों जो हमारी आर्म फोर्सेस हैं उनके हेड भी होते हैं।
अगला आर्टिकल हमारा Law Commission से रिलेटेड है। हाल फिलहाल में सुप्रीम कोर्ट ने होम एंड लॉ मिनिस्ट्रीज के लिए उनसे एक एक्सप्लेनेशन मांगा है कि ये जो तीन लंबे साल बीते हैं इसमें आपने Law Commission का अपॉइंटमेंट क्यों नहीं किया। अभी ये सब मुद्दा हमारे इंपॉर्टेंट मतलब इतना नहीं है, हमें Law Commission के बारे में पढ़ना है। देखो, Law Commission ना ही कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है ना ही स्टेच्यूटरी बॉडी है, ये एक प्रकार का एग्जीक्यूटिव बॉडी है जिसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के ऑर्डर पर इस्टेब्लिश किया गया था। इसको ओरिजिनली 1955 में कॉन्स्टिट्यूट किया गया था अपने फ्री इंडिया में, ठीक है। और हर तीन साल बाद हम इसको कॉन्स्टिट्यूट करते हैं Law Commission को। कुछ और डिटेल देखते हैं। सबसे पहला 1834, आप समझ सकते हो कि लगभग लगभग हम बात कर रहे हैं आज से 300 साल पहले की, जब ये Law Commission इस्टेब्लिश हुआ था चार्टर एक्ट ऑफ 1833 से। उस टाइम पर लॉर्ड मैकॉले जो हैं वो चेयरमैन थे। फिर पहला Law Commission हमारे इंडिपेंडेंट इंडिया में वही 1955 में बना, उसी टाइम को हम यहाँ पर अभी नोट करते हैं हमेशा। और उस टाइम के अटॉर्नी जनरल थे एम सी सेतालवाद।
कॉम्पोजिशन की बात करें तो जो अभी ट्वेंटी सेकेंड Law Commission है उसमें एक तो फुल टाइम चेयरपर्सन होते हैं, चार फुल टाइम मेंबर्स होते हैं जिसमें मेंबर सेक्रेटरीज भी आते हैं। कौन कौन से? एक आते हैं डिपार्टमेंट ऑफ लीगल अफेयर्स के और एक आते हैं लेजिस्लेटिव डिपार्टमेंट के। तो ये दोनों एक्स ऑफिशियो मेंबर जैसे डील करते हैं। साथ ही साथ not more than five part time members भी इसमें इंक्लूडेड है। यहाँ पर law commission basically ministry of law and justice को एडवाइस देता है, मतलब कि ministry of law and justice के लिए ये एक प्रकार का एडवाइजरी बॉडी है। इसका और क्या काम है कि मान लो कोई भी ऐसे लॉज बनते हैं जिनमें कुछ दिक्कतें हैं, हो सकता है कि जो भी जस्टिस अभी हम लोग डिलीवर कर रहे हैं उनके प्रोसीजर में डिले आ जाए, या फिर जो भी केसेस हैं वो तेज़ी से हम लोग डिस्पोज नहीं कर पा रहे हैं, लिटिगेशन की कॉस्ट अगर काफ़ी बढ़ गई है तो उसको कम करना, मतलब ऐसे छोटे-छोटे, और इसमें ऐसा नहीं है कि कोई इनको बोलेगा तभी ये एक्शन ले सकते हैं, ये सुओ मोटो एक्शन भी ले सकते हैं, मतलब स्वयं से ये इस पर एक्ट कर सकते हैं। तो जितने भी अभी नए लेजिस्लेशंस बनते हैं उसमें ये इंटरफेयर कर सकते हैं, जो भी एग्जिस्टिंग लॉज है उनको भी रिव्यू कर सकते हैं, तो इनके पास पावर काफ़ी अच्छे से रहता है। अगला आर्टिकल हमारा North East Council से रिलेटेड है। हाल फिलहाल में यूनियन होम मिनिस्टर ने sixty ninth meeting North Eastern Council की अरेंज की। यहाँ पर इन्होंने चेयर किया मेघालय के अंदर शिलोंग में। नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल की बात करें तो ये एक नोडल एजेंसी है जिसके अंदर हम लोग नॉर्थ ईस्ट रीजन के डेवलपमेंट की बात करते हैं। ये डेवलपमेंट इकोनॉमिक भी हो सकता है, सोशल भी हो सकता है। यहाँ पर जो नॉर्थ ईस्ट काउंसिल है इसके अंदर हमारे एट स्टेट्स आते हैं, जिसमें सेवन सिस्टर प्लस सिक्किम। तो यहाँ पर आप मैप में देख भी सकते हैं, ये आठों स्टेट हैं इसके अंदर। बात यही की गई थी कि एक्चुअल में चूंकि इनकी कनेक्टिविटी हमारे इंडियन मेन लैंड से काफ़ी कम है, तो इस रीजन में डेवलपमेंट को हमें बूस्ट करना है कुछ भी करके। इसके लिए ये नॉर्थ ईस्ट काउंसिल का निर्माण किया गया था, जिससे हम लोग नॉर्थ ईस्ट रीजन को स्पेसिफिकली ध्यान देते हुए इनके डेवलपमेंट पर हम फोकस कर सकें। 1971 में ये एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के थ्रू कॉन्स्टिट्यूट किया गया था और इसमें बात यही थी कि हम इस रीजन को बहुत तेज़ी से डेवलप करेंगे। हमेशा से जो यूनियन होम मिनिस्टर हैं वो इसके एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होते हैं और जो एक्स ऑफिशियो वाइस चेयरमैन हैं वो minister of state independent charge department of north east region के जो भी होते हैं मिनिस्टर ऑफ स्टेट डोनर के, मतलब कि department of north east region, वो इसके एक्स ऑफिशियो वाइस चेयरमैन होते हैं। आपको ये भी पता होना चाहिए कि ये एपेक्स बॉडी है जो कि इस पूरे रीजन के डेवलपमेंट के लिए एडवाइजरी जारी कर सकती है। नॉर्थ ईस्ट काउंसिल का सिग्निफिकेंस वही होगा कि नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स में एक तो हम लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज़ इंक्रीज कर रहे होंगे, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स बनाएंगे तो जायज़ सी बात है ये भी होगा, और साथ ही साथ हम लोग उसको इंडिया की मेन लैंड से उसको इंटीग्रेट करके चलेंगे, पूरा इंडिया हमारा एक साथ डेवलप होगा। वही बात है, सबका साथ सबका विकास।
जस्टिस रिपोर्ट के बारे में। इंडियन जस्टिस रिपोर्ट 2020 जो है, जो कि टाटा ट्रस्ट और इसके साथ छह अलग ऑर्गेनाइजेशन जैसे Centre for Social Justice, Common Cause, C H S R I, Daksh और Vidhi Centre for Legal Policy जैसी ऑर्गेनाइजेशन ने तैयार की है। जो ये जस्टिस रिपोर्ट है ये हमें बताती है कि ग्राउंड लेवल पे जो हमारे स्टेट हैं वो कितने तैयार हैं फेयर तरीके से जस्टिस डिलीवर करने में। और अगर हमें जस्टिस डिलीवर करना है तो हमें अच्छे इंस्टीट्यूशंस चाहिए, और वो इंस्टीट्यूशंस कौन-कौन से हैं जो आपको एक प्रॉपर जस्टिस ग्राउंड पर डिलीवर करने में मदद करते हैं। तो सबसे पहले आपकी होती है जुडिशरी, फिर पुलिस, प्रिजन और लीगल एड, और इन्हीं चारों पिलर्स के ऊपर इनकी रिपोर्ट बेस्ड है। और इन्होंने इस रिपोर्ट में इंडिया को कैटेगराइज किया है दो एरियाज में, बड़े और मीडियम स्टेट और दूसरा छोटे स्टेट। छोटे स्टेट उन्हें माना गया है जिनकी जनसंख्या 1 करोड़ से कम है, और 1 करोड़ से ज़्यादा की जनसंख्या वालों को मीडियम या बड़े स्टेट्स में गिना जाता है। तो जो इस रिपोर्ट की मेन फाइंडिंग्स हैं, अगर हम उस पर आए तो उन्होंने इस बार जो एनालाइज किया उसमें खास बात ये रही कि इन्होंने नॉर्मली जस्टिस के अलावा जो एक्सपेंडिचर है, जो वैकेंसीज हैं, कितनी वुमेन रिप्रेजेंट हो रही हैं, members of S C S T की रिप्रेजेंटेशन कितनी है और ओबीसी की रिप्रेजेंटेशन कितनी है अलग अलग स्टेट्स में, इस पर फोकस किया है। और जो की फाइंडिंग्स इनकी निकली है वो ये है कि महाराष्ट्र को टॉप स्पॉट मिला है डिलीवरी ऑफ जस्टिस के मामले में, जो कि पिछले बार भी इसे मिला था। और इसके अलावा तमिलनाडु, तेलंगाना, पंजाब और केरला की रैंक टॉप स्टेट्स में आई है। जबकि स्मॉल स्टेट्स की बात करें तो त्रिपुरा सबसे ऊपर रहता है, उसके बाद सिक्किम और गोवा। और वुमेन रेशियो की अगर पुलिस फोर्स में बात करें तो बिहार में highest women in police force देखी गई है, जो कि 25.3% है। इसके अलावा जुडिशरी में अगर हम महिलाओं की स्थिति के बारे में बात करें तो वो केवल 29% हाई कोर्ट में जजेस हैं और सिक्किम के अलावा किसी भी स्टेट में 20% से ज़्यादा हाई कोर्ट में जजेस वुमेन नहीं है। तो ये हमें क्या बताता है? ये हमें बताता है कि जो वुमेन की रिप्रेजेंटेशन है थ्रू आउट जुडिशरी, पुलिस बहुत कम है और यहाँ पे इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है। तो हमारे लिए इस आर्टिकल में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं कि इंडियन जस्टिस रिपोर्ट कौन पब्लिश करता है, इनका फोकस एरिया क्या है और इस बार टॉप स्पॉट पे कौन रहा in in larger states and in smaller states. Corruption perception index के बारे में, करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2020 जो रिलीज किया गया है किस बॉडी के द्वारा, बताइए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। कौन आखिरकार हर साल करप्शन परसेप्शन इंडेक्स पब्लिश करता है? तो ये काफ़ी फेमस है, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा ये रिपोर्ट पब्लिश की जाती है। इसमें 12 सर्वेज के थ्रू ये पता लगाया जाता है किसी एक देश की परसेप्शन क्या है करप्शन को लेके, और इस स्केल में 0 मतलब होता है हाईली करप्ट, 100 मतलब होता है वेरी क्लीन। तो ये दो एक अलावा 180 कंट्रीज को रैंक करता है कितना perceive level of public sector corruption वहां पर है एक्सपर्ट्स के हिसाब से और और जो बिजनेस लोग हैं उनके हिसाब से। याद रखिए ये असल में एक इंडेक्स है जो एक्सपर्ट्स और बिजनेसमैन से पूछता है कि भाई आपका क्या परसेप्शन है, क्या आपको लग रहा है कि क्लीन Economy है या नहीं है। तो किसके द्वारा निकाला जाता है, फिर रिपीट करूंगा मैं, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा। और जो इंपॉर्टेंट टेक अवेज हैं इसके वो ये हैं कि सबसे क्लीनेस्ट कंट्रीज़ हैं जहाँ सबसे कम करप्शन है वो है डेनमार्क और न्यूजीलैंड, जिनका स्कोर है 88, और इसके बाद फिनलैंड, सिंगापुर, स्वीडन और स्विट्जरलैंड आते हैं। जबकि इंडिया की स्थिति भी बहुत ख़राब है क्योंकि इंडिया इस बार 86 प्लेस पे चला गया, पहले वो एटीथ प्लेस पे था। ये दिखा रहा है कि परसीव जो करप्शन परसेप्शन है वो बढ़ता ही जा रहा है इंडिया में, और इंपॉर्टेंस है, इंपॉर्टेंट है इंडिया के लिए कि अपनी पॉलिसीज़ को रीओरिएंट करे ताकि ट्रांसपेरेंसी बढ़े। अब तो बात आती है कि जो बॉडी है जो ये पब्लिश करती है उसके बारे में कुछ जान लेते हैं। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल असल में ग्लोबल मूवमेंट है जो कि मतलब 100 कंट्रीज़ में मिल के काम करती है और इनका काम है करप्शन को ख़त्म करना। ये एक independent non government non profit body है जो कि 1993 में फाउंड की गई थी और जो कि बर्लिन में बेस्ड है।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.